दोस्तों, देखा जाए तो बिहार की राजधानी पटना में कई शानदार रोड और ब्रिज देखने के लिए मिलेगी। बिहार की राजधानी पटना में आपको सभी ब्रिज और रोड करीब करीब दो लेन में देखने के लिए मिलेगा। वहीं मोटे तौर पे अगर बिहार की राजधानी पटना के अलावा बिहार के अन्य शहरों पे एक नज़र डालेंगे तो आपको दो लेन वाली सड़क बहुत कम ही देखने के लिए मिलेगी। वहीं आपको व्यवस्थित ढंग से ब्रिज का भी निर्माण देखने के लिए कम ही मिलेगा। लेकिन क्या है वह वजह कि बिहार की राजधानी पटना के अलावा बिहार के अन्य शहरों में इस तरह की दो लेन वाली सड़कें बहुत ही कम देखने के लिए मिलती है। तो आज हम इसी सवाल के जवाब को तलाशने की कोशिश करेंगे कुछ पॉइंट के मदद से। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। वीडियो अगर अच्छी लग जाए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हेलो दोस्तों, मैं अर्जुन और आप देख रहे हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वह है शहर का पुराना होना। दोस्तों देखा जाए तो पटना के साथ साथ बिहार के कई शहर है जो बेहद ही पुराना है और पुराने शहर होने की वजह से यहाँ पर आपको रोड ब्रिज सिर्फ पैदल चलने के लिए भी बनाई गई थी, लेकिन अब गाड़ियों की दबाव बढ़ चुकी है और इस वजह से आपको मुजफ्फरपुर, भागलपुर, गया और बिहार के अन्य शहरों में आपको दो लेन की सड़क बहुत ही कम देखने के लिए मिलेगी। यह वजह भी है कि इन शहरों में आपको दो लेन की सड़क और बीच बहुत ही कम देखने के लिए मिलती है। दोस्तों अगला पॉइंट जो है पुराने शहर के अलावा नया शहर को नहीं बसाना। दोस्तों दोस्तों अगला जो पॉइंट है वह है पुराना शहर के अलावा नए शहर बसाना। दोस्तों आपको बता दूं कि राजधानी पटना पूरी दुनिया में एकमात्र ऐसा शहर है जो सबसे पुराने शहर में से एक माना जाता है। लेकिन आपको बता दूं कि शहरीकरण नए तरीके से राजधानी पटना में किया गया है, जिस वजह से आपको राजधानी पटना में दो लेन और चार लेन की सड़कें, इसके अलावा उससे ज़्यादा लेन की सड़कें देखने के लिए मिलती है। वहीं दूसरी तरफ आपको जानकारी के लिए बता दूं कि बिहार की राजधानी पटना के अलावा अन्य शहर भी पुराने हैं, लेकिन उन शहरों में आपको नए तरीकों से और प्लानिंग के तहत शहरों को नहीं बसाया जा रहा है, जिस वजह से वहां पर आपको दो लेन, फोर लेन या सिक्स लेन की सड़कें और ब्रिज देखने के लिए नहीं मिलती। दोस्तों अगला जो पॉइंट है वह शहरों को प्लानिंग के तहत बसाना। दोस्तों हमने अभी तक कई पॉइंट पे डिस्कशन किया है, लेकिन यह जो पॉइंट है वह बेहद ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको बता दूं कि कोई भी शहर और कोई भी कस्बा को खूबसूरत बनाने के लिए उसको प्लानिंग के तहत बसाना बेहद ही जरूरी होता है। वहीं राजधानी पटना के अलावा बिहार के अन्य शहरों को एक प्लानिंग के तहत नहीं बसाया गया, जिस वजह से वहां पर आपको एक फोर लेन या टू लेन की रोड ज़्यादा देखने के लिए ही नहीं मिलती है। जहां पर गांव कस्बे को बसाने से पहले वहां पे एक बेहतर रोड आधारभूत संरचना को बसाया जाता है, बनाया जाता है। वहीं यह प्लानिंग बिहार के अन्य शहरों जैसे कि राजधानी पटना के अन्य शहरों में नहीं की गई, जिस वजह से राजधानी पटना के अलावा मुजफ्फरपुर, भागलपुर और गया जैसे शहरों में आपको टू लेन, फोर लेन और सिक्स लेन की ज़्यादा शहरों के बीच में ऐसी रोड देखने के लिए नहीं मिलेगी। अगला जो पॉइंट है वह है लो इनकम होना। दोस्तों, किसी भी शहर के लोगों का एक बेहतर इनकम होना शहर के लिए एक अच्छा साइन माना जाता है। वहीं अगर देखा जाए तो राजधानी पटना का लो इनकम होना, दोस्तों किसी भी शहर के लिए एक अच्छा इनकम होना बेहद ही जरूरी है और वहाँ के लोग अगर अच्छा पैसे कमा रहे हैं तो वहाँ पे लोग ज़्यादा खर्च करेंगे। वहीं अगर देखा जाए तो राजधानी पटना एक बेहतर इनकम वाला शहर है बिहार का। वहीं लोग ज़्यादा यहाँ पर पैसे कमाते हैं। वहीं अगर सीधे तौर पे देखा जाए तो जहाँ पर लोग ज़्यादा पैसे कमाएंगे वहाँ पर लोग ज़्यादा खर्च करेंगे। ऐसे में वैसी जगह पर मॉल, फैक्ट्री और अलग-अलग कंपनी ज़्यादा आएगी और इन कंपनी और इन मॉल्स को एक बेहतर फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए सरकारें भी एक अच्छी रोड बनाएगी और वहाँ पर ज़्यादा लेन वाली सड़कें आपको देखने के लिए मिलेगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि यह सभी वजह जायज़ है? अगर आपको लगता है कि आपको इसमें और भी पॉइंट ऐड करना चाहिए तो आप मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और हम इस पर और भी वीडियो अगला पार्ट लेकर आएंगे। दोस्तों दोस्तों आप अपनी प्रतिक्रिया comment बॉक्स में ज़रूर दें। आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।